नवस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात करें मद्ध्पिदेश सामान निग्यान के बारे में तो एक लेक्चर हम लोग खतम कर चुके हैं मद्भधेश का सामान एक फारीछे देख चुके है हम लोग ठीक है अब बात करेंगे हम लोग राज पोनर गठन के वारे में याद रखिए मद्भधेश सामान ग्यान से समदी जितने भी हमारे लेक्सचर बनेंगी वो आपकी मद्द्पदेश सामान ग्यान के नाम से जो फिले लिष्ट सूची बने वी है उसी में डले रहेंगे ठीक है मद्द्पदेश अपने नाम के अनुरूप देश के मद्द में इस्तित है चतिस गड़क से अलग होने से पहले यह राज छेतफल के अधार पर देश का सबसे बड़ा राज था याद रखे अभी 2020 की बाद करूँ तो अभी राजस्थान पहले नंबर पर है ठीक है याद रखना है लेकिन जब चतिस गड़ अलग राज नहीं बना था मद्द पिदेश से अलग नहीं हुआ था तब सबसे बड़ा चेतफल के अधार पर मद्द पिदेश हमा रहा था ठीक फिर मद्द पिदेश का अस्तित वर्स 1947 से ही है परन्तु फिर भी आविवाजित मद्द पिदेश की सीमाय राज पुनरगठन आयोग की सिफारित के बाद ही खीच गई थी बर्स 1956 के पूर चतिस गड़ और वर्तमान महाकोसल सी पी एंड वरार के हिस्से थे जिन्हें समलेत रूप से मद्द पिदेश कहा जाता था लेकिन उसकी सीमा रेखा और इस्तिती बर्तमान मद्द पिदेश से काफी भिन्ने थी सुतंत्ता की पश्चात मद्द पिदेश को A स्टेट, V स्टेट तथा C स्टेट में बाटा गया सेंटल फ्रोविंसेस तथा वरार में 36 गड़ और बगेल खंड को मिला कर पार्ट A, स्टेट A बनाए गया था फश्चिम की रियासतों को मिला कर पार्ट B, स्टेट B बनाए गया था इसका नाम मद्द भारत रखा गया था ठीक है फिर उत्तर की रियासतों को मिलाकर पार्ट सी या स्टेट सी बनाए गया था भोपाल पार्ट सी का भाग था इसे बिंद प्रदेश भी कहा जाता था पार्ट सी को यह state है और यह राजधानिया है तो state A की राजधानी क्या थी नांगपुर state B की राजधानी ग्वालियर तथा इंदोल state C की राजधानी थी रिवा भोपाल state की भोपाल याद रखना state A की राजधानी नांगपुर इस्टेट B की राध्धानी थी ग्वालियर तथा इंदोल इस्टेट C की राध्धानी थी रीवा इस्टेट जो भुपाल राज था उसकी राध्धानी थी भुपाल राज पुनर गठन आयूप का गठन 1953 में हुआ 1953 में फजल अली ये नाम याद रखना आपको फजल अली खां की अद्धिश्टा में गठित राज पुनर गठन आयूप की अनुसांसा पर एक नवंबर 1956 को मत्पिदिस का गठन हुआ राज पुनर गठन आयूप उन्ने सो तिरेपन की सिफारिस के आधार पर राज्यों की सीमाओं में निम्लिकत परीवतन किये गए बुल्डाना, अकोला, अम्रावती, योत्माल, वर्धा, नांगपुर, भंडारा चांदा को ततकालीन मुंबई महराष्ट में मिला दिया गया बुल्डाना, अकोला, अम्रावती, योत्माल, वर्धा, नांगपुर, भंडारा, चांदा को ततकालीन महराष्ट में, मुंबई में मिला दिया गया था और जो सेस पायटे बच्चा था, वो पूरा मदपिदेश में का भाग बना मंदपुर जले की भानपुरा भानपुरा तहसिल के सोनेल ठपपा को छोड़कर सेस भाग को मद्धिदेश में मिला दिया गया था कोटा कोटा जले की सिरोंज तहतील को मद्धिदेश के बिदीशा जले में मिला दिया गया था किसे कोटा जले की सिरोंज तहसील को मद्धिदेश के बिदीशा जले में मिला गया था आंगे बात करते हैं सेज पार्ट बी का हिस्सा बर्तमान मद्ध विदेश का आंग है पार्ट सी बिन्द विदेश का संपूर भाग बर्तमान मद्ध विदेश में मिलाए गया था तो याद रखना पूंचा जा सकता है कि किस पार्ट का AVC में से किसका पूरा पिदेश मद्धपिदेश में मिलाए गया था पूरा चे तो याद रखना पार्ट C का बिंदे पिदेश का संपूर्ण भाग बरतमान मद्धपिदेश में मिलाए गया था जो भोपार राजवी बरत्मान मद्विदेश का अंग बना ठीक है एक नमबर 1956 को नव निर्मित मद्विदेश में 43 जले थे पूच्छा जा चुका है कई बार पूच्छा जाएगा कि मद्विदेश में निर्मित होने की समय कितने जिले थे तो 43 43 जिले थे और आठ संभाग थे इस समय मद्यपिदेश का छेतफल कितना था चाल लाग 43,446 बर किलोमीटर ठीक है और मद्यपिदेश सबसे बड़ा राज जिता छेतफल की दिरिश्टी से अभी किस नमबर पर तो अभी याद रखिये 2020 की बात कर रहा हूँ तो अभी पहले पर राजिस्थान दूसरे पर महराष्ट सरी दूसरे पर मद्यपिदेश पहल 26 नमबर 1972 को भोपाल को सिहोर से और राजनाद गाओं को दुरुक से अलग करके दो नए जिले पनाए गए और जिलों की संख्या इस पेकार हो गई 45 ठीक 1972 में दो जिले बनाए गए भोपाल और राजनाद गाओं तो कितने हो गए 45 जिले नभीन मद्यपिदेश की राजधानी भोपाल को बनाए गया जो पूर में सिहोर जिले की एक तहसिल थी थिर आए बी यार दोवे की अध्यक्ता में गठित जिला पुर्णर गठन आयो कि सिफारिश पर मद्य बर्स 1998 में 10 नए जिले बनाए गए तो यहां तक 45 हो गए फिर 45 और 10 कितने 55 हो गए ठीक है 1998 में बच्पन हो गए फिर आगे बात करते हैं सिंग देयो सम्ति ए बी यार दोवे की अध्यक्षता में गठित हो गया था जिला उनर गठन आयो फिर सिंग देयो सम्ति की सिफारिश पर 1998 में 6 जिले और बनाए गए इस पेकार जिलों की संख्या हो गई टोटल 61 एक नबंबर 2000 को मद्ध पिदेश से 36 गड़ के अलग होने से 16 जिलों से नभीन राज में चले गए याद रखिए 61 में से 16 चले गए 16 जिलों को अलग करके 36 गड़ राज बना दिया गया और मद्ध पिदेश में पुनाहा जिलों एवं संभागों की संख्या रहे गई 45 और 9 9 संभाग रहे गए और 45 जिले रहे गए 15 अगस्त 2003 को 15 अगस्त 2003 को बौस सम्ती की सिफारिस पर 3 जिले बुरहानपोर खंडबा से अलग करका अनूपोर सहडोल से और असुक नगर गुना से अलग कर गठन किये गए जिससे पिदेश में जिलों की संख्या 48 हो गई थी याद रखना है आको क्या आद रखना है कि 6 जो जिले 1998 में बनेते हैं सिंघ देव समधि की सिफारिष पर बनेते और 2003 में जो 3 जिले बनेते जे बौस सम्ती की सिफारिस पर बनेते फिरह अंगला 17 मई बर्स 2018 को स्री 2008 को 17 मई 2008 में अली राजपोर तत्ता संग्रयोली को जिला बनाय गया जिससे प्रिदेश में जिलों की संख्या हो गई 50 अब बात करते हैं आगे 16 अगस्त 16 अगस्त 2013 में साजापुर से अलग करके आगर कुन नया जिला बनाया गया जिससे अब जिलों की संख्या हो गई थी 15 अर संभाग 10 लेकिन याद रखना है आपको अक्टूवर कब ऑक्टूवर 2018 में अक्टूवर 2018 में एक नया जिला बनाये गया कौनसा निवाड़ी तीकमगड से अलग करके निवाड़ी बनाएगे टीकमगड से अलग करके कौन-कौन सी तैसिल को अलग किया था पित्थिवीपोर निवाड़ी और ओर्चा ठीक है तो बावन बाजिला है हमारा निवाड़ी आगे बात करते हैं मद्द पिदेश में 1956 से पूर मद्भारत कहा जाता है था मद्द पिदेश को मद्भारत पिरांथ 25 रियासतों से मिलकर बना था और इसकी राधधानी किरमसा गवालियर और इंदोर थी बिंदपिरांथ 38 रियासतों से मिल कर बना था इसकी राधधानी रीवा थी Central Provinces की एक मात रियासत जो बरत्मान मद्पिदेश में सामिल की गई मकडाई रियासत हर्दा ठीक है आँगे बात करते हैं मद्पिदेश पुनरगठन को देख लेते हैं ठीक है एक संचिफ्ट में 1847 से 1956 मद्पिदेश के स्थान पर चार राज थे CP बरार मद्भारत बिंदपिदेश और भोपाले श्टे फिर 1 नमबर 1956 को मद्पिदेश की स्थापना हुई 23 जिलों के साथ ठीक 26 नमबर 1972 को दो जिली नई बने भोपाल और राजनन्द कितने हुगा टोटल 45 फिर 25 मई 1958 को चार नई जिली बढ़वानी सिवपोर कटनी डिनोरी मद्पिदेश के और 6 नई जिली 36 गडगे तो इस पेकार टोटल 10 जिलों के 10 जिली बने 1998 में माई में फिर 10 जून 1998 में तीन नई जिली बने उमरिया हर्दा नीमच फिर 1 नवंबर 2000 को मद्पिदेश का पुनर गठन हुगा वो 36 गडग फिथक राज बना 16 जिलाउं का अलग करके 84 बा समीधान बिदेयक थाई संसोधन बिदेयक ठीक 15 जगस्त 2003 को तीन नई जिले बने असोक नगर बुरहानपूर अनुखपूर 17 मई 2008 को दो नई जिले बने अली राजपूर और सिंग्रोली फिर रहांगे एक अप्रेल 2012 को अभी याद रखिए करिंद में 2020 की बात करूं तो 420 के करीब लगबग तैसील हैं मत्पधिश्माट ठीक है फिर है 16 जगस 2013 को साजापूर जिले से अलग करके आगर जिला बनाए गया ठीक है तो इंक्याबन जिले हो गए थी ठीक है फिर है हमारा 2018 तो ऑक्टूबर 2018 में निवाडी जिला बनाए गया बावनबा जिला कौनसा बावनबा जिला ठीक है तो याद रखिए निवाडी जिले में अब ओर्चा आता है आपका तीरी तिस्तल जोए ठीक है क्योंकि जब से निवाडी जिला बनाए तो निवाडी जिले में ओर्चा तैसिल को सामिल कर लिया गया है ठीक चलिए तो यह था हमारा मद्पिदेश का राजपुनर गठन बागत करेंगी आंगे हम लोग आंगे देखेंगे हम लोग दो चप्तर खतम कर चुके तीसरा चप्तर होगा हमारा संभाग और जिले बार ठीक है जितना भी संभाग है मद्पिदेश में और जिले है उनके बाब बारे में एक हम लोग deeply knowledge देखेंगे जानकारी राप्त करेंगे ठीक है